हाई गाइज वेलकम बैग टो मैं चानल मेकप विद्व साथ कैसे हो आप लोग उमीद करती हूं आप लोग बहुत अच्छों बहुत टाइम बाद में आप लोग से मिल रही हूं इसलिए मैं यूटूब से थोड़ा सा ब्रेक लिए हुई थी क्योंकि मुझे को भी वीडियो शूट नहीं करना था इतना दिन बाद आप लोग से बात करके इसमें बहुत अच्छा लग रहा अब आप लोग को हम मेरा रेगुलर वीडियो मिलने वाला है इंश करनाल को वाल छाया है हम आप लुब यू यूडियो को वीडियो को मिलने वाला है जो बह All सबसे पहले निचे मंut कर लका का सब्सक्राइबटन होगा उसे आप लोग प्रेस कर देगा ताकि मैं जो भी वीडियो जालूँगी सबसे पहले आप लोग पास पहुचेगा एंड गाइस प्लीज इस वीडियो को करना लाइक अपने फ्रेंस पामनी के साथ भी शेयर करना तो आज मिला मुझे यह यह पर पल का कुछ सामाना आया जिकाती हूं क्याथा है जो सबसे पहले मेरे हाथ में क이 go ahead Yourishi मास्क तो यह है सेश का सीथ मांज कर Άege यह मुझे मिला है प्री केटमे सफिट में कि मैंने व्यर्वाइण सॉपिंग किया ता यसी लिए उन्हों ने मुझे सीमत्तियों है तो यह सीथ मास्क तो सबसे पहला मेरा यही था तो थैंक यू यह मैं ट्राइब करूंगे आप तक साथ जरू शेयर करूंगे कैसा है तिक है उसके बाद जो मेरे पास है वो है गुट वाइस का लेवेंडर स्मूतिंग टोनर सो गाइस यह मैं ली हूँ प्रिया दी के सजेशन पर क्योंकि उन्ह यह मैं यह मैंने मंगवाया है यह तो यह है गुट वाइस का लवेंडर स्मूतिंग टोनर इसका प्राइब गाइस 205 रूपीस इसका एंड़िया भी पुरा फुल पैक ज्रेस को मैं ओपेन भी नहीं किया हूँ तो पैन मैं करके देखते हूँ कि स्मेल काफी अच्छा है अभी मैं यूज नहीं क्यों है यूज करने के बाद में इन सब का आप लोग के साथ रह करूंगे और गाइस में आप मेरे इंस्टाग्राम पर अगी तक मुझे फॉलोव नहीं गया तो क्या मेरे इंस्टाग्राम हैंडल है जल्दी से जाकर आप डेली लाइफ के बार में शेड करते रहती हूंत तो यह रहा मेरा गुडवाइफ का लेंडर है टोनर तो ये रहा उसके बाद जो है वो है इस्टेक वेर्की का मेकप प्रुमूवर है ये साइज ये रहा ये मेकप प्रुमूवर इसको मैं अभी तक ओपेन भी ने क्यों तो ये रहा ये मेकप प्रुमूवर है एसक्यू का तो इसको मैं आप लोको ओपन करके दिखाती हूं और ये रहा है कुछ इस तरह कार पैकेजिंगि अच्छा है कि ये कितना मेकप प्रुमूव करता ये तो मैं यूजर से बाद इसете का में में आप प्रुमूबह करता तो है तो इसका भी प्राइश था 1 στο 180 रूपीच अओ इसका प्राइज वनेटी रूपीसी था हां तो सेकंड प्रॉडक्ट मेरा ये था इस ट्रेकरगी का मेकप रिमूबर तो ये है कुछ ये प्लास्टिक के बॉटल में आया है ये तो ये था मेरा सेकंड पॉर्डक्ट इसके बाद है मेरे पास ये शिस ब्यूटी का है ये लिक्विट ऐसे ऑफ टा गई्स मितलब मैं बता और अनी सकती इससे पहले मैं यूज कर चुकी हूं जब मैं यूटोब नहीं मतलब यूटूब पे नहीं ती तब मैं इसका मैं एक विश्की घू और मुझे बहुत वर्फ करता है तो इसको मैं आपको ओपेन करके दिखाती हूँ और इसमें मेरा शेड नमबर है शिक्स को मैं ओपेन करती हूँ तो यह रहा है कुछ इस तरह का पैकेजिंग है तो कि ब्लेंड भी बहुत इजली हो जाता है अगर आप कम प्राइस में कोई भी कंसीलर अगर आप लेना चाहते हो अगर आप अभी बिगनेर्स हो तो गाइस यह मैं आपनों को बहुत ज़्यादा सजेस्ट करूंगी क्योंकि बहुत अच्छा कंसीलर है यह स्विस ब्यूटी का सणीट मेरा सेड था सिक्स यह था मेरा कंसीलर पीचे में सारा कुछ मेंसन किया किया है कि आपको कैसे करना क्या इजब्स करना तो अपड़ पर सकते हो अगर आप यह बाइक करने चाहते हो तरह hypocorkण को कर लोगी कि आप यह कर लيग։ बहुत अच्छा हुत इह था मेरा इसक का पाउंडेशन इसका पैकेजिन गाइज मुझे अच्छा लगा यह देखिए यह यह पंप में आता है यह कि यह देखिए मैं आपको जिखाती हुआ यह बहुत इसली ब्लेंड हो गया है और इसमें मेरा शेड नमबड है इसका शेड नमबर पता नहीं हाँ इसमें मेरा शेड नमबर है थ्री कैरी ऑन कैरमेल इसमें मेरा शेड नमबर थ्री है यह तो यह रहा यह ग्लास बॉटल में आता है आपको कुछ इस तरह का इतना छोटू सा पैकेजिंग बहुत क्यूट है अगर आप लेना चाहते हो तो यह आपको बाइक कर सकते हो इसका भी प्राइस ज्यादा नहीं है इसका भी प्राइस है तो यह है कुछ इस सवीका का पैकेजिंग इतना अच्छा है ना तो यह है इसको मैं उपेन करते हूं इसमें आपको एक मिरल मिलता है यह है इसका स्पंज यह यह पाउडर जिए आपको फि tâte मैं कॉम पैक नीए आपको पता ह Aug नेक्स्त करते है यह ब्लू हैवन का डाइमन भी व्लेस होन यह यह ब्लू हैवन का बलश है व्ल से इसमें मे तर्सेड एभ चुग आ PAUL में मैंशेट कैंटिति में यह जएफ के पसंद नहीं आया इसमें का इसमें कोअ भी मिलता है इसको मैं आपको ओपेन करके रिकाते हूं यह लेगी कुछ इस तरह का यह पैकजिंग है इसकी यह यह ब्लॉस मुझे इतना अच्छा नहीं लगाएगा इसका कलर यह है यह शेड है कुछ पीची सा सेड है जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा इसमें एक छोटे-छोटे पार्टिकल्स भी स्पार्कल के जो कि आपको लगाने कवाद बहुत ही अच्छा नहीं लगड़ा मुझे आपको मैं एक त्वासा लगा के दिखाते हूं इसके हैं उसके है यह कि यह कुछ चीज़ तरीका का है मुझे यह ब्लस इतना अच्छा नहीं लगा इतना मैंने एक्सपेक्ट किया था कि मुझे ऐसा मिलेगा बट मुझे यह शेड अच्छा नहीं लग रहा ना मुझ मेरे पर सूट होड़ा है और फिर भी देखते हूं यह मैं यूज करूंगी तो यह रहा मेरा वो ब्लस अस एल्फ गुटनेस का रोज फेस मास्क है यह यह आपके स्कीन को स्मूथ रिफ्रेस एंड हाइडरेट करने में हेल्प करता है ठीक है यह रहा है कि पैकेजिंग विडियो सच में बहुत ही क्यूट लगी आपको देख सबते हो एंड इसका प्र आपको मिल जागा और आपको कुछ भी बाइक करना है तो आप लिंक के तुरू जाके बाइक कर सकते हो तो यह रहा है वो एल्फ गुटनेस का यह पेस मास्क है एंड इसी का मैं स्क्रब भी ली हूँ रोज रोज फेस स्क्रब है ठीक है इसको आपके डेड स्कीन को यह बनाने वाली हूँ तो उसके लिए आप में चैनल से बने रहें तो यह रहा है एंड लास्ट पोड़क्त है वो है मेरे पास हिमाल्या का अलोवेरा फेसियल वाइप से यह रेखिए इसमें आपको 25 वाइप मिलते हैं इसका प्राइस भी आइधिंक 100 रुपीस था यह इस यह रहा है यह था मेरा लास्ट पोड़क्त सो गाइज मेरा हॉल वीडियो होता है complete यह हो गया अपको यह अच्छा लगा और तो अगर आप लोगो को हैल्फू लगता तो गाइस प्लीज मेरे वीडियो कर दीजिए का लाइक मेरे चैनल को करना सब्स्क्राइब एंड आपक लिए आपको से मिलतों फिर नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लव यू ओल